हेलो दोस्तों, राम राम। तो आज हम बनाएंगे कच्चे पपीता का लड्डू। तो आपने सही सुना, तो मैंने अपने घर का ही कच्चा पपीता लिया है और उसे हम अच्छे से छिलके उतार लेंगे। जब मैं इसका छिलका उतार रही हूँ तो ये बहुत ज़्यादा कड़क है और बहुत ज़्यादा दम लगाना पड़ रहा है मेरे को। तो इस तरीके से हम इसके छिलके को अच्छे से उतार लेंगे और फिर धो के हम इसका महीन कद्दूकस कर लेंगे। कच्चे पपीते से आप लड्डू तो बना ही सकते हैं, उसके अलावा बर्फ़ी, खीर और और भी रेसिपी इसे बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा बनके तैयार होता है। तो अब हमारा कद्दूकस भी हो गया है। अब इसे हम एक कढ़ाई में फ्राई करेंगे। तो उसके लिए हमें एक कढ़ाई लेना है और कढ़ाई में हमें दो से तीन चम्मच घी डाल लेना है। जब घी थोड़ा गर्म हो जाए तो हम उसमें डाल देंगे पपीते का जो हमने कद्दूकस करके रखा है उसे, और हम उसे फ्राई कर लेंगे। जैसे जैसे ये फ्राई होगा वैसे वैसे इसका कलर जो है थोड़ा चेंज होता जाएगा और इसमें से बहुत भीनी भीनी सी खुशबू आने लगेगी। अब इसका कलर जो है थोड़ा चेंज हो गया है और इससे ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना है तो नीचे से ये चिपक सकता है, तो इसीलिए लगातार चलाना है। अब इसमें हम डाल देंगे दो गिलास दूध। तो दूध मैंने रूम टेम्परेचर के अनुसार लिया है और फिर इसमें हम थोड़े से बबल्स आने देंगे और फिर बाकी की चीज़ें इसमें हम मिलाएंगे। अभी गैस के फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। तो आप सभी लोग देख सकते हैं इसमें बबल्स भी आ गया है। अब एक कटोरी में डाल रही हूँ मावा और फिर उसी में मिलाया हुआ था मैंने चीनी और फिर सूखा हुआ नारियल का बुरादा, जो मैंने पिछले वीडियो में बनाया था रेसिपी गुजिया का। तो गुजिया का जो स्टफिंग था वो बचा हुआ था, उसी को मैंने डाल दिया है। और ऊपर से एक कटोरी फिर से मैंने डाला है नारियल का बुरादा और फिर हम डेढ़ कटोरी डालेंगे चीनी। चीनी यहाँ पे आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं और थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ फूड कलर ताकि दिखने में अच्छा दिखे। तो सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए हमें एकदम गाढ़ा कर लेना है। जब इसमें हम सारी चीज़ें डाल लेंगे तो गैस के फ्लेम को हमें हाई करके उसको एकदम अच्छे से गाढ़ा इस तरीके से बना लेना है। तो गैस के फ्लेम को हमें बंद कर देना है और इसे हमें बाहर निकाल लेना है एक प्लेट में ताकि ये ठंडी हो जाए और इसके लड्डू हम आसानी से बना सके। तो मैंने इसे आधे घंटे के लिए बाहर छोड़ दिया था और फिर आप चाहे तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। और अब ये ठंडा हो गया है। अब एक कटोरी में घी लेंगे और उस घी को हम थोड़ा-थोड़ा अपने हाथ में लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पोर्शन हम इसका हाथ में इस तरीके से लेके गोल-गोल बना लेंगे। आप अपना मनचाहा शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैं गोल ही बना रही हूँ क्योंकि मुझे लड्डू ही बनाने हैं। तो देखिए बहुत आसानी से ये बन जा रहा है, बिल्कुल भी हाथ में नहीं चिपक रहा है। तो है ना बनाना इसे आसान। इसी तरीके से बाकी के लड्डू भी हम बना लेंगे।
मैंने इस लड्डू को बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है और ये बनने के बाद बेहद ही टेस्टी लग रहा था। आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह डाल सकते हो। तो मैंने सभी लड्डू बना के तैयार कर लिए हैं। अब थोड़ा सा हम इसे सजाएंगे ताकि दिखने में ये अच्छा दिखे। तो मैं नारियल का बुरादा ली हूँ और थोड़े-थोड़े मैं इसमें डाल रही हूँ इस तरीके से, ताकि थोड़ा और सुंदर ये दिखे। तो खाने में तो ये अच्छा है ही, तो दिखने में भी ये अच्छा दिखना चाहिए। तो लड्डू तैयार हैं। तो आप सभी लोगों को ये रेसिपी कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो इस गणेश चतुर्थी पर आप इस लड्डू को बना सकते हैं, जो कि बेहद ही सिंपल और आसान तरीके से बना सकते हैं। और त्योहारों का सीज़न चल रहा है तो झटपट इसे बनाइए और इसका आनंद लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।